नमस्कार मैं अभीशेक केत्रान सिटी नूस बरेली में आप सभी का सौगत करते हैं तो आईए नेटे डालते हैं आज की कुछ खबरों पर सीबिगन थाने के पाथ पुलिस कर्मी, कोट में तनाद बाबू, आईवीराई का करमचारी सहित 43 लोगों की रिपोर्ट करोना पॉजिटिव आई है बरेली में करोना का ग्राफ लगातार बरता जा रहा है बरेली में पिछले 24 गंटे में 43 लोगों की रिपोर्ट करोना पॉजिटिव आने के बाद स्वाज विवाग में हडकम मच गया है जबकि दो लोगों की करोना से मौत हो गई है, जिसके बाद बरेली में करोना की मौत का आकड़ा 12 हो गया है प्रवासियों से फैले संकल ने प्यार पसाने शुरू कर दिया है बरेली में सीविगन थाने में 5 कुलिस कर्मियों की रिपोर्ट करोना पॉजिटिव आई है आई विराई और जनपद न्याले में भी एक के करमचारी की रिपोर्ट रोना पॉजिटिव आई है जिसके बाद आई विराई और कोट को दो दून के लिए बंद कर दिया गया है बरेली में कई बड़े उद्धोग पती और व्यापारी अब करोना की चपेट में आने लगे हैं और शेयर का लगवाग आदिस से ज्यादा छेतर कंटेन्मेंट जोन बन चुका है जिला सर्विलांस अधिकारी ACMO डॉक्टर रंजन गौतम ने बताया कि कल आई विराई इससे जो रुपोर्ट आई है उसमें 38 लोग की रुपोर्ट करोना पॉजिटिव आई है जबकि एक दिन पहले जो रुपोर्ट आई ती उसमें 14 लोग की रुपोर्ट करोना पॉजिटिव आई है शेयर के पास इलाके रामपुर कारडन, राजिन नगर, मौरल टॉन से भी अब क्रोना ने पैर पसाल लिये है ACMO डॉक्टर रंजन गौतम ने कहा है कि वो अपील करेंगे कि बुजूर और छोटे बच्चे घर से बाहन ना निकलें सभी लोग मास्क और सनिटाइजर को उप्योग करें और सोशल डिस्टंसिंग का पालन करें इनरवील कलफ नौर्थ की अध्यक्ष बनी दीक्षा, रितू सचिब बनी इनरवील कलफ नौर्थ की नई टीम का गटन हुआ है आपदा की वज़े से सभी बोर्ड मेंबर्स की उपस्तिती में नई टीम कटित हुई है पूरब अध्यक्ष रूवी अगरवाल ने कॉलर और पिन लगा का नव निर्वाचित अध्यक्ष दीक्षक सक्षेना को अध्यक्ष पस्वापा दीक्षक सक्षेना ने बताया कि इनरवील कलफ का मुख्योदेश समा सेवा और मित्तरता है मैं कलब की अपेक्षाओं पर खड़ा होताने के लिए पूरी तरह से तक परूँ महिला जागरीती मंद्स की अद्धक्ष मनु नुईरज और मानव सेवा के अद्धक्ष विनु सिना का सम्बान भी किया गया आज कलब ने डॉक्टर डे पर डॉक्टर पुरसुन जोरी को मोमेंटो और पृतिक चंदे कर संबानित किया इसके अलाबा कलब ने चार्टर डे भी मनाया और चार्टर मेंबर मिवा अगरवाल और सीमा अगरवाल का ओनर किया के काटकर क्लब साथसों ने चाटाटे मनाया नमस्कार मेरे आम दीचर सथेना है और एनर्वील क्लब नॉर्ट की आज पहले तो मैं सचिती आज हमारी नेडिंग पर गठेट हुआ है और अध्यक्ष प्रत्पे मेरी नुप्री हुई है आज हमने आज दॉक्टर से फस्ट लाइक होता है वो सालीबेट किया है चार्टर डे है तो हमने दो हमारे चार्टर है दिये तो उनका सम्मान के चार्टर मेंबर्स का उसके अलावा हमने केक कार्ट के चार्टर डे मनाया है और नई टीम तुकटेत हुई है उनका सब को आज हमने पिन लगा के और कॉलर पहना के उनको नई टीम को डाइस पर बिठाया है यह वाज क्या कारिकरम के बारे में दिक्षा जी में मुझे सूचना दी थी कि आज उनके किलब का कारिकरम है और शाथ पदा अधिकारी बदले गए थे इसमें अध्यक्ष व्यगर्ण सब पहली बार तो मैं इनको बहुत-बहुत मुबारक बात देना चाहूंगी और इतनी एक्टिव हैं कि मैं चाहती हूँ और जानती हूँ कि यह अपने कलब के लिए बहुत मुचाईयों तक ले जाएंगी और समास सिवा में बड़ा योगदान जहा है इनका और एक चीज होती ना जज़वा एक ही होती है कि हम योगदान कर रह sistem कर रहे हैं यह क्वारा हमारे दो नजर पूर है और हम लक्ष की तरफ देखते हुए आगे बढ़ते जा रहे हैं जो लक्ष को अपनी नजर में रखके आगे बढ़ता है तो वो आगे बहुत तरक्की करता जाए वही दिख्षा जी और टीम मेंबर तूरा मैंने देखा और बहुत देखती हूं महलाओं को सारा दिन महलाओं की बीच रहती हूं तो मुझे बहुत जली एसस्मेंट भी होता है कौन महला कैसे काम करने वाली है लेकि पूरी टीम बहुत जादा इनकी क्रियाशील है और सारी टीम को मेरी तरफ से बहुत बहुत बदाई जिला अस्पताल में निर्माना धीन B.A.S.L.2 लेबर्टरी का आज जिला दिकारी श्री नितिश कुमार ने निक्षन किया कोविन नैंटी की रोकताम के लिए इस लेम में RT-PCR यानी Real-Time Reverse Transcription Polymerase Chan Reaction Test किया जाएगा जिला दिकारी ने कहा इस लेम में स्तापना से जानलेवे विमारी पर अंकुष लगाने में साहता मिलेगी जिला दिकारी के साथ बरिश पुलिस अधिक्षक श्री शलिश कमार पंडे, नगर अयप श्री अभिशेक आनन तता मुख्य विकास अधिकारी श्री चंद्रमोन गर्ग भी थे जिला दिकारी ने कहा कि लैब के निर्माल को समय से पूरँ किया जाएगा और इसकी गुड़वकता पर बिशेश ध्यान दिया जाएगा इनरवील कलव औप बरेली मरकली की अध्यक्ष बनी सुदा सक्षेना, सेकेटरी बनी रजना सक्षेना इनर्विल किलोब बरेली में मरकरी की नई टीम का गटन हुआ है COVID-19 के चलते इसकी वज़े से सभी Board members की उपस्तेती में पूर्व अद्धक्ष अनितर गोल ने कॉलर पहनाकर और पिल लागा का नव निराचय सुझा सक्सिरना को अद्धक्ष पत की जिम्मदारी दी और रटना सक्सेना को सुदा सक्सेना सेकेटरी का पदवार समालने की जिम्मदारी दी जिला अधिकारी शिरी नितीश कुमान ने आथ 300 बैड हॉस्पिटल का निक्षन कर वहां की सभी ववस्ताओं को देखा उन्होंने का और सुनश्चित किया जाना चाहिए कि अस्पताल में आने वायों लोगों किसी पिरकार की समस्या ना हो उनके साथ मुख्य विकास अधिकारी शिरी चंदर मोहन गर्ल, मुख्य चिकिस साधिकारी डॉक्टर विनी शुकला भी थे जिला दिकारी ने अस्पताल में उपलच चिकिस से सुपदाओं के बारे में कहा कि आम जन को इसका लाब मिलना चाहिए आज नहींता लोड इस्तित महानागर कैम कारेले पर पार्टी संस्तापर ग्यक्स काई डॉक्टर सोनेलाल पडेल जी 71 जनती मनाई गई मुख्य अतिती के रूप में राष्टिय कारकारी सदस्से किसान मंच शिरी सचीज चंद गंगवार और जाकी उद्दीन मानागर अध्यक्ष उपस्तित रहे सथीज गंगवार जी ने डॉक्टर सोनेलाल जी के जीवन पर प्रिकाश डाला और जगी उद्दीन जी ने भी सभी पतादिकारी उसे अपने संगटन को मजबूत करने का अनुरोथ किया सभी पतादिकारी शोशल डिस्टंसिंग का पालन करतों जैनती को धुमदाम से केक काट कर मनाया उसके बाद पुराने सातियों को माला पना कर सम्वान किया इसी तरीके की लेटेस्ट न्यूज और लेटेस्ट वीडियो के लिए अब हमारे चैनल सिटी न्यूज बरेली को सस्क्राइब करके बैल आकन का बटन जरूर रवा दे मैं विशेक चत्रांश आपके साथ नेक्स टूडियों फिल्म लूँगा तब तब के लिए थेंक्यी सो मच